मंगलवार को होने वाले मद्दान के लिए पैरा मिलिटरी फोर्स के अलावा राजी के पुलीस बल को भी चुना संपन कराने जोग दिया गया है किसी भी प्रकार के नहोनी से बचने सारे प्रबंध कर लिए गया ताकि प्रदेश की सभी मद्दाता बिना भै के मद्दान कर सके विदान सभा के दूसरे चरण का चुनाव 20 नवंबर को होना है चुनाव शांती पूर्वक संपन कराने के लिए रायपूर रेंज के पांच जीले रायपूर धमतरी महासमून गर्यबंद और बलोदा बजार में करीब 20,000 बल की तैनाती की जा चुकी है CRPAP, RPA, CAF, STF, ASF की 40 कमपनिया पहुंच चुकी है इसके अलावा सिक्किम बिहार, महराष्ट, होंगाड और अंधरप्रदेश का पुलिस बर भी आ चुका है सबसे खास CRPAP की महिला बटालियन की दो कमपनिया है जो पहली बार रायपूर आई है रायपूर के 179 सवेदन शील मदान केंद्रो की निगरानी पुलिस और सेंटर फोर्स ने सुरू कर दी है इन केंद्रो की बारिकी से जाज करने के साथ आसपास रहने वालों से भी जानकारी ली जा रही है बूत के आसपास के इलाकों का भी निरक्षन किया जा रहा है से यहां पर सकी गई है जो भी समेदन सी बूत हैं वहां पर सेंटर पेला मेर्टिफोस की अत्रिक्त बल लगाई जा रही है पहली बार यहां पर हमको दो कंपनी महिला CRPF मिला हुआ है उसका भी हम लोग जहां पर महिला मत जाता जादा है वहां पर उनकी ववस्ता लगाई गई है साथ ही एक दो जो आइडेंटिफाई है महिला भूत वहां पर भी उनकी ववस्ता लगाई गई है और साथ ही सभी विधान सभावार एक एक गेस्टेड ओपिसर की प्रिथक से ड्यूटी लगाई है कानून व्यासता के लिए और लगबग हर सेक्टर जो मजिस्टेट हैं उनके साथ एक पेट्रोलिंग और जो भी संबंदीत गेस्टेड ओपिसर हैं कुल मिलाकर बंदूकों के साय के बीच पोलिंग बूतों में लोग वोटिंग करेंगे अब देखना है कि शांती पूर्ण मद्दान कराने में पुलिस प्रशाशन कितना सक्षम हो पाता है ज्यादा सजादा वीडियो अब्डेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेर करें नीवली अब्डेट्स के लिए एकोन के दबाये वीडियो पोर्ट यू डिसाइड